तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल ऑटोमोटिव में और आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं हमारी इंडिया की इस टाइम की सबसे ज्यादा पॉपुलर और सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में जो बाइक चल रही है उनके ऊपर। फर्स्ट में है दोस्तों bajaj pulsar ns 125 और सेकंड में है tvs raider 125। ये दो बाइक जो है वो हमारी इंडिया में सबसे ज्यादा बिक रही है दोस्तों इस टाइम पे, और हमारे राइडर भाई जो है वो कंफ्यूज है कि इन दो में से कौन सी बाइक खरीदनी चाहिए। तो वही कंफ्यूजन आज के इस वीडियो में हम दूर करने वाले हैं दोस्तों। और शूट करती है लगभग सेमी टॉर्क दोनों गाड़ियां जनरेट कर देती है, जो कि सभी के लिए इंपॉर्टेंट होता है माइलेज। यहाँ पर दोस्तों जो pulsar ns है वो हमें निकाल के देती है 46.9 kmpl का माइलेज, और जो राइडर है वो हमें निकाल के देती है 56.7 kmpl का माइलेज। तो माइलेज में तो दोस्तों राइडर ही आगे है, tvs raider। तो अब हम बढ़ते हैं दोस्तों आगे और बात कर लेते हैं दोनों गाड़ियों की टॉप स्पीड के बारे में। तो जो pulsar है उसकी टॉप स्पीड है 103 kmph की, और जो राइडर है उसकी टॉप स्पीड है 100 kmph की, मतलब लगभग सेम ही है। दोनों गाड़ियों की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में बात करें, ns की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 12 लीटर की, वहीं पर राइडर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 10 लीटर की। यहाँ पर pulsar में 2 लीटर एक्स्ट्रा पेट्रोल बैठ जाएगा। अब हम बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं दोनों गाड़ियों की ब्रेक्स और सस्पेंशन के बारे में। दोनों गाड़ियों में हमें फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और रियर साइड में pulsar में हमें मोनोशॉकर्स मिलते हैं, वहीं पर राइडर में हमें monoshockers plus gas charged shockers मिलते हैं। दोनों गाड़ियों का ब्रेकिंग सिस्टम जो है वो अलग अलग है। यहाँ पर pulsar में हमें सीबीएस ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, वहीं पर राइडर में हमें एसबीटी ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। दोनों गाड़ियों में फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलता है और रियर में ड्रम ब्रेक मिलता है। टायर्स दोनों गाड़ियों के सेम ही है, 17-17 इंच के ही है। अब हम बढ़ते हैं दोस्तों आगे और बात कर लेते हैं दोनों गाड़ियों में हमें वारंटी क्या-क्या मिलती है कंपनी की तरफ से। तो यहाँ पर pulsar में हमें 5 साल प्लस 75,000 किलोमीटर की वारंटी मिलती है और वहीं पर राइडर में हमें 5 साल प्लस 60,000 किलोमीटर तक की वारंटी मिलती है। तो यहाँ पर वारंटी हमें pulsar में ज्यादा मिलती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों गाड़ियों के फीचर्स के बारे में। तो दोनों गाड़ियों में हमें ऑडोमीटर डिजिटल मिलता है, स्पीडोमीटर डिजिटल मिलता है, टेकोमीटर जो है वो हमें pulsar में नॉर्मल वाला मिलता है, लेकिन राइडर में हमें डिजिटल देखने को मिलता है। वो राइडर में फीचर्स हमें यहाँ पर ज्यादा देखने को मिलते हैं। एक एक बताता गया तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। एडिशनल फीचर्स के बारे में बात करें तो राइडर में हमें गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिलता है, उसके साथ ही साथ राइड मोड्स मिलते हैं, टॉप स्पीड रिकॉर्डर मिलता है, फ्यूल इकोनॉमी वाला भी फीचर मिलता है। ये सब फीचर्स हमें pulsar में नहीं देखने को मिलते, राइडर में ही मिलते हैं। और इंपॉर्टेंट फीचर जो होता है यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, वो हमें यहाँ पर राइडर में देखने को मिलता है, लेकिन pulsar में देखने को नहीं मिलता। फीचर्स के मामले में pulsar थोड़ी सी पीछे है, बाकी सारी चीजें तो सेम ही है। अब बात कर लेते हैं दोनों गाड़ियों की लुक्स के बारे में। लुक्स के बारे में बात करें तो डायरेक्ट मैं बताता हूँ, मुझे पसंद है pulsar ns। कुछ लोगों को राइडर भी पसंद आएगी, हर एक की पसंद जो है वो अलग अलग होती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों गाड़ियों की प्राइस रेंज के बारे में। तो यहाँ पर जो प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों वो एक्स शोरूम प्राइस है और मुंबई की एक्स शोरूम प्राइस के हिसाब से है। तो bajaj pulsar ns जो है वन उसकी एक शोरूम प्राइस स्टार्ट होती है एक लाख सात हज़ार रुपए से। और अगर आपको इसकी ऑन रोड प्राइस निकालनी है तो इसमें और बीस हज़ार ऐड कर दीजिए और वही इसकी ऑन रोड प्राइस हो जाएगी। और आपको कंफर्म अगर पता करना है दोनों गाड़ियों की ऑन रोड प्राइस तो मुझे comment कीजिए, मैं आपको बता दूंगा। tvs raider 125 की एक शोरूम प्राइस स्टार्ट होती है दोस्तों एक लाख रुपए से। तो दोस्तों ये था दोनों गाड़ियों का बीच का कंपेरिजन, जो कि मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट में बताने की कोशिश की। और अगर हम फाइनल पॉइंट पे आए और बात करें कि कौन सी गाड़ी खरीदनी चाहिए तो वो आपके ऊपर आ जाता है दोस्तों। अगर आपको फीचर्स ज़्यादा चाहिए, इकोनॉमी वाली गाड़ी चाहिए, माइलेज ज़्यादा चाहिए, तो आपको tvs raider 125 खरीदनी चाहिए। लेकिन अगर आपको थोड़ी सी स्पोर्टी लुक्स ज़्यादा चाहिए, बिल्ड क्वालिटी अच्छी चाहिए, परफॉर्मेंस ज़्यादा चाहिए, तो आपके लिए bajaj pulsar ns 125 best रहेगी। तो ये सब चीज़ें आपके ऊपर आ जाती है कि आपको कौन सी गाड़ी पसंद है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।